हेलो स्टूडेंट, वेलकम बैक मैं चैनल, इन दिस वीडियो वी विल डू चैप्टर थर्ड फ्रॉम यॉर कंप्यूटर आईटी प्लैनेट बॉक, तो लेट्स फिकिन, अन्द चैप्टर नेम इस अल्गोरिथम एंड फ्लो चार्ट, अल्गोरिथम एंड फ्लो चार्ट का म वो मैं आपको डिटिल में हम चैप्टर में पढ़ेंगे, सबसे पहले तो हम इसका इंट्रोडेक्शन देखेंगे, इंट्रोडेक्शन, यू नो थैट बिइंग आप टास्क कोई भी वर्क करने के लिए दोगे, तो वो अपनी मशीनी लेंगोईज में समझता है, उन इंस् इन दी फॉलाइंग मैनर, अब वो कैसे, इफ यू समवन आस्क यू तो एट प्लस फाइव, यू विल कुछ गेव दी आंसर थर्टीन, अगर आप किसी से पूछोगे, की एट प्लस फाइव क्या होता है, तो वो आपको फटा-फट आंसर देगा, थर्टीन, बट दे सेम को कंप्यूटर इट विल नॉट एबल टो आंसर देगा, लेकिन यही कोशन अगर आप को कंप्यूटर से पूछोगे, एट प्लस फाइव, तो वो आपको आंसर, तो कंप्यूटर इस आंसर को ऐसे एजली नहीं दे पाएगा, क्यों? क्योंकि उसका एक अपना तरीका होता है, वो अपने इंस्ट्रक्शन को उसी तरह लेता है, और फिर हमें आंसर देता है, अब वो क्या है? क्योंकि कंप्यूटर के एक मशीन है, वो उसको इंस्ट्रक्शन दिये जाते हैं, वो अपने इंस्ट्रक्शन को पहले प्रोसेस करता है, फिर वो हमें आउपूट देता है, this is because of your instruction is not understood by the computer अब वो आंसर क्यों नहीं देपाया क्योंकि computer जो आपके instruction को नहीं समच पाया it can understand the instruction in computer language क्योंकि computer जो है instruction को अपनी computer language में समझता है the instruction written in a language which computer can understand called program जो भी अपके instruction देते हो उसको computer अपने language में जब उसको समझता है तो उसको कहते है program the computing is the program is implemented by a computer to solve any problem get result computer को कोई वी instruction दी जाते हैं वो उसको solve करता है फिर हमेर result देता है basically program solve with three step तीन स्टेप लिजाते हैं कौन-कौन से फर्स्ट एल्गोरिथम सेकिंड फ्लोचार्ट एंड थर्ड प्रोग्राम algorithm में क्या होता है creating an algorithm flow chart making flow chart बनाना पड़ता है और प्रोग्राम में converting flow chart into program जो भी आपने फ्लोचार्ट बनाते हैं वह किसमें convert हो जाता है program algorithm अब सबसे परहें दिखेंगा what is algorithm all the software program are written in special language called computer language जितने भी special program में उन सब को computer language में लिखा जाए special language में लिखाता है जितने भी प्रोग्राम में software है उनको बोलते हैं जिस language में लिखने जाता है उसे कहता है computer language they follow specific pattern of step to achieve specific object किसी particular task के लिए कोई particular work दिया जाता है जैसे आपको paint करना है या आपको कोई number add करना है या आपको कोई number divide करना है तो उसके लिए particular task दिया जाता है तो उसी के base पर work करता है before writing program we have a determined object and then we start developing a pattern of step अब इन object इन प्रोग्राम को करने से पहले हमें कुछ steps करने होते हैं algorithm is a step by step procedure to solve any particular task such as mathematical or logical problem जितने भी mathematical या logical problems होते हैं उनको step by step किये जाता है तो यह उस task को complete कर पाते हैं अब जैसे एक generally आप what step would you आपको कोई नई shirt purchase करने है by a new shirt तो इसके लिए क्या step follow करेंगे सबसे पहले take a money go to the market इना shop सबसे पहले हम money लेकर के कहा जाएंगे government कपड़े वाली shop पर जाएंगे market जाएंगे और फिर वहां पर shopkeeper को बताएंगे which color and which style आपको कौन से color की कौन से style की shirt चाते हैं फिर जो आपको पसंद आएगी choose and finalize the shirt जो भी आप उसको पसंद करेंगे shirt को उसको उसकी money पे करेंगे उस shopkeeper को दुकाना को फिर जो भी balance होगा वो shopkeeper आपको return कर देगा जैसे आपकी shirt 700 की है और आपने उसको 1000 रुपीस पे कर दिए तो वो आपको 1000 minus 700 equals to 300 रुपीस जो है आपको return कर देगा तो जो भी minus balance होगा वो हमें return कर देगा तो यह तो हो गया एक shop पर जाना और वहां से shirt purchase करने के steps इसी तरह more अब हम देखेंगे एन algorithm to add money to number two numbers को add करने के step सबसे बदे step 1 आएगा start करना फिर step 2 take a two number कोई भी दो नमबर लेंगे step 3 add two number फिर step 4 print a result stop यह होथा एक algorithm का process इसी तरह दो नमबर में greater than सबसे पहले इसके लिए हम क्या करेंगे start फिर start करने के बाद take a two number फिर दो नमबर लेंगे फिर comparison of two these numbers A comparatively B then go to step 4 और नहीं तो step 6 वो यह कह रहा है कि A बड़ा है तो B से A बड़ा है तो B से step 4 पे जाए नहीं तो step 6 बड़ा जाए तो print A अगर A बड़ा है stop हो जाए और अगर B बड़ा है तो print B और go to step 5 stop हो जाए ठीक है this is an algorithm find greater यह होता है greater number पाने का algorithm टीक है यह होता है step algorithm अब बात करेंगे हम flow chart flow chart is a diagram of a problem solving process example algorithm is called flow chart as a chart to flow chart of program जो algorithm होता है वो एक flow chart होता है और जो मतलब algorithm होता है वो यह चलता है आपका top to bottom ठीक है और इसको इसको यूज कहां किया जाता है geometrical symbols को इसको कैसे आप follow करते है geometrical symbol और दूसरा arrows का यूज के जाता है इसमें operations को करने के लिए अब जैसे start and stop box यह oval shape oval shape symbol used to beginning and the end of the flow chart start और stop करने के लिए oval shape को draw के जाता है flow chart में जिससे की अपना जो software जो program है वो start हो जाता है और ending के लिए भी हम oval को यूज करते है input output box इस अ पैलर फैलर गोरम फैलर फैलर रो gram shape box यह पैलर रो ग्राम shape box used to indicate input और output program जो भी output है आपका input है वो input इसके अंदर दिया जाता है और output दिये जाता है तो इस related program से related फिर हमें result मिल जाता है उसके बाद आता है processing box यह rectangular shape का box जो होता है इसमें हम processing करते है flow chart की like calculation decision box इसमें decision लिया जाता है कि वह नंबर add करना है यह greater than last gen बताना है multiply करना है यह date बताने है कोई भी चीज़ अब flow lines flow lines क्या करते हैं different shape connect अलगलग shapes को connect करती है और connector connector क्या करता है कि use to join part of flow chart flow chart के अलगलग parts को आपस में joint करता है ठीक है यह advantage of flow chart flow chart help in analyzing the problem in more effective way जो flow chart होता है जो भी हमारी problem होती है उसको effective way में present करता है हमारी problems को और flow chart is a better way to communicating the logic of a system जो हमारी logic जो होते हैं उनसे communicate एक अच्छे तरीके से better way अच्छे तरीके से अपर उसमें कर सकते हैं flow chart act as a guide during the program development phase जब आप program में work कर रहे हैं तो हमें as a guide की तरह हमें यह guide करता है ठीक है अब flow chart help in finding out error कोई भी इसके बाहर error है तो इस वह find करने में हमारी help करता है अब disadvantage sometimes the flow chart become complex if the program logic is quite long अगर flow chart आपका program जो flow chart में आप कर रहे हैं वो उसका logic अगर आपका लंबा हो गया है तो वह logic अगर गलत हो गया है तो वह quit करना पड़ता है आपको if you want to change or edit something in a flow chart have to redo अगर उसमें कोई गलती होगे तो आपको दुबारा से फूरा flow chart बनाना पड़ता है rules of making a flow chart there is a some rule of should be flow chart while drawing is proper flow chart in necessary requirement should be listened to out logical order logical order मतला आपको बिलकुस systematic इसमें work करना पड़ता है flow chart should be clear neat and easy to flow एकदम clear neat और easy होना चाहिए only one line one flow one flow line should be used to connection with terminal symbol एक line में ही उसके symbol आपस में connected होने चाहिए the direction of flow chart in a flow chart should be form top of flow from the left to right या तो top to bottom या फिर left to right होना चाहिए इस तरह से आप flow chart में work कर सकते हैं avoid the insertion of flowing line if you want to make a more effective and better example अब जैसे एक example के देखते हैं हमाया clearly से समझ में आएगा सबसे पहले आपने start किया फिर wake up in the morning go to the washroom step four brush your teeth सारे प्रोसेस करने के बाद स्टॉप अगें हमने भी पढ़ा था flow chart के अंदर oval shape में start होता है oval shape में end होता है stop होता है अब next converting algorithm into flow chart adding two numbers अब two numbers को add करना तो किस तरह किसे करेंगे algorithm start two number take two number और add two number print result stop flow chart में start input end 1 & 2 sum का क्या rule होता है sum equals to n1 plus n2 print sum और stop यह हमने oval shape ले लिए start करने के लिए और end करने के लिए फिर parallel वाली हमने shape ले ली फिर रेक्न का shape ले ली formula को करने के लिए processing के लिए और फिर प्रेंट sum यह input output के लिए यूज में लिए जाता है parallel वाली ती ने जो shape वो है ना यह input output के लिए और यह process के लिए और यह end के लिए यूज में लिए जाते हैं यह हो गया इसी तरह आप इसका area का कर सकते हैं टेक टू साइड calculate area by multiple two इसी तरह यह input output में a,b और area का क्या formula होता है area equals to a into b l into b इस तरह से अब program the last step in solving a program to convert the flow chart into a program सबसे last step होता है program का solve करने का program that can be written like computer language to get desired result there are many computer language you have learned जो यह program की जो language होती है हम पिछले चैप्टर में पढ़ चुके हैं तो यहां पर आपका यह जो चैप्टर है complete हो गया how is the question answer take the correct answer the the step-by-step procedure to solve any part task called algorithm the diagram in medical representation is an algorithm is called flow chart the direction of flow chart in any future should be top to bottom the symbol used to indicate input output पैल यह पैरलर ओग्राम पैरलर ओग्राम पैरलर ओग्राम पैर यह जो चार्ट इस आप जो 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 इसके question answer हम next video में करेंगे यहां पर आपका chapter complete होगा आपको कैसा लगा वीडियो जरूर कमेंट section में कमेंट करके बताइएगा तन्यवाद झाल